Hello friends, hi, my name is Rothar, ROTHAR JELIS is my name और स्वागत है आपका इस चैनल सेगमेंट पे। यूपीएसईई की काउंसलिंग हम करने वाले हैं। लाइव एग्जांपल के लिए हम यहाँ पर यू नो एक स्टूडेंट को लेंगे और उसकी लाइव काउंसलिंग करेंगे। ज्यादातर एकेटीयू के अंदर, मतलब अब्दुल कलाम टेक्निकल यूनिवर्सिटी के अंदर जितने भी कॉलेजेस लगभग लगभग आते हैं उनकी काउंसलिंग यूपीएसईई से होती है। बाकी जो आई टी एन आई टी है जोसा के थ्रू और जो कुछ यूनिवर्सिटी लेवल है triple M U I T H B T U, वो खुद का एक करा रहे होते हैं। सो मोस्टली यहाँ पर जितने भी कॉलेजेस मिलेंगे उनकी काउंसलिंग किस पे हो रही होती है, यूपीएससी से होती है। बहुत सारे अच्छे कॉलेजेस हैं, जैसे मैं कुछ नाम ले लेता हूँ, आईईटी लखनऊ, केएनआईटी सुल्तानपुर, राइट, और फिर बहुत सारे एवरेज कॉलेजेस भी मिल जाएंगे, फिर बीआईटी, आईआरटी इलाहाबाद और आरईसी के बांदा, मणिपुर, आजमगढ़, अंबेडकर नगर, ये सारी चीज सोच सकते हो। और कुछ प्राइवेट कॉलेजेस भी हम जा सकते हैं, जैसे नोएडा और बगैर अजय कुमार गर्ग, केआईटी, ये तमाम कॉलेजेस हैं। लेकिन अब बच्चे को क्या चाहिए, पहले उसकी प्रॉब्लम समझते हैं, सारी चीजें जानते हैं और फिर उसकी चॉइस फिलिंग करते हैं। हेलो,
हाँ, good good afternoon sir.
आकाश रोथर बात कर रहा हूं।
Yes sir.
कहां से हो आकाश तुम?
Sir हम यहाँ लखनऊ से।
लखनऊ से हो? अच्छा, लखनऊ किस लिए फेमस है भाई लखनऊ?
यस सर। सर यहाँ लखनऊ में घर है वहीं पे।
अच्छा, तो अभी बताओ कि यूपी की काउंसलिंग कर रहे हो तुम्हें, यूपीएसईई, राइट?
Yes sir.
हाँ, तो एमपी के लिए तो हम तुम्हें बताए दिए थे क्या करना है क्या नहीं करना है, सीएलसी में जाना है। आज अभी अभी यूपी की बात करते हैं अपन, है ना? कितनी रैंक है पहले बताओ, शुरू से बताओ।
Yes sir. Sir हमारी परसेंटाइल फाइव है और रैंक फोर
नहीं, रैंक रैंक बताओ, सीआरएल रैंक बताओ, कैटेगरी रैंक नहीं चाहिए।
सर फोर में
फोर लाख फिफ्टी फोर थाउजेंड। अब देखो ये तुम्हारी जो रैंक है, पहले तो ये समझो कि ये बहुत ज्यादा रैंक है, है ना? अब हमें या तो ब्रांच से कंप्रोमाइज करना होगा अगर कोई अच्छा कॉलेज चाहिए, राइट? और अगर हमें नहीं ब्रांच से कंप्रोमाइज नहीं करना है तो थोड़ा सा एवरेज या लो कॉलेजेस में हमें जाना पड़ेगा। गेटिंग माय पॉइंट? तो अब बताओ तुम ब्रांच क्या क्या ले सकते हो?
ब्रांच सर यस आईटी या
ईसी, मतलब सीएसआईटी ईसी ले सकते हो। अगर तुम सीएसआईटी ले सकते हो और ईसी भी ले रहे हो तो इसका मतलब जहां तक मैं समझ पा रहा हूं सीएस से रिलेटेड ब्रांच भी तुम्हें चलेगी, एआई जो होती है या data science,
yes sir. Yes sir चलेगा।
राइट? तो हम एआई डाटा साइंस वगैरह भी ले लेते हैं, है ना, मशीन लर्निंग, एआईएमएल। सो अगर आप बात करें, देखो तुम्हारे पास बेटर ऑप्शंस क्या है, पेन कॉपी लेके बैठे हो कुछ,
यस सर।
है ना? और मैं क्या कर रहा हूं, तुम्हारा वीडियो एक पर्टिकुलर बना भी रहा हूं, तो उसको वीडियो को देख लेना ताकि तुम्हें पता चल जाएगा कि चॉइस फिलिंग क्या क्या करना है। अब देखो यार, अगर यहां पर बेटर ऑप्शंस हम बात करते हैं तो तुम्हें पहले आईआईटी लखनऊ छोड़ दो, नहीं मिल पाएगा, है ना? केएनआईटी हम छोड़ देते हैं, राइट, सुल्तानपुर, बीआईईटी, अगर तुम्हें बिल्कुल लो ब्रांचेस डालनी है तो यहां पर डाल दो। अब तुम अगर चॉइस फिलिंग में ये डालना चाहते हो तो डाल दो, मिल नहीं रहा है, राइट, क्लियर है यहां पर, हमें डालना है हम डाल देंगे। आईईआरटी सुना है ये चाहिए कुछ, इलाहाबाद, ठीक है, ये सुना है। मतलब अब अगर हम पहले लिस्ट बनाते हैं तुम्हें कौन कौन से कॉलेजेस तुम जहां ले सकते हो। तुमने कहा आईईआरटी है ना।
Yes sir.
अब इसके बाद हम बात करेंगे जेएसएस नोएडा, है ना, चलेगा? मुझे बताते जाना, जो नहीं चलेगा बिल्कुल मना करना, राइट। मैं अब अभी अजय कुमार गर्ग
तो कुमार सर चलेगा।
कर चलेगा। के आई ई टी कृष्णा के नाम से जो है, कृष्णा के नाम से दो हैं, कृष्णा इंजीनियरिंग कॉलेज, वो उसकी बात नहीं कर रहा हूं, के आई ई टी की बात कर रहा हूं।
यस सर, कानपुर वाला।
हाँ
हाँ सर
चलिए, इसके बाद अगर हम बात करेंगे तो राजकुमार गोयल छोड़ दूं, ठीक है। अब गलगोटिया,
सर चलेगा गलगोटिया।
जीएल बजाज,
बाजार सर वो भी चलेगा।
एबीईएस,
यस सर
तीनों एक ही कैटेगरी के कॉलेजेस है, है ना। अब अगर हम बात करेंगे तो देखो ये हो गए, तुमने हमें बताया कि ये ये कॉलेजेस चलेंगे। अब मैं इसके हिसाब से तुम्हें चॉइस फिलिंग बताऊंगा। कुछ और कॉलेजेस लें अपन सेफ जोन के लिए, आरईसी का कोई ले, आरईसी ले लें।
जो बढ़िया हो थोड़ा।
चलो आरईसी बताओ कौन सा लोगे, बांदा, मणिपुर, बिजनौर, कौन सा लोगे यहाँ पर, अंबेडकर नगर, आजमगढ़, सभी लेना है, क्या करना है?
सर हाँ मणिपुर।
हाँ
मणिपुर आर ई सी।
कौन सा?
सर जो एम से बताए हैं आर ई सी का
हाँ
वो वाला चलेगा।
तो आरईसी के तो बहुत सारे कॉलेजेस हैं, मुझे बताते जाओ ना कौन कौन सा चलेगा, मैं नाम लेता जाऊं। मणिपुर चलेगा, ठीक है। अब इसके बाद आजमगढ़
आजमगढ़ सर नहीं, आजमगढ़
नहीं, चलो बांदा,
बांद्रा सर
बांदा चलेगा। अंबेडकर नगर,
अम्बेडकर नगर को
सोनभद्र,
हाँ चलेगा सर।
सोनभद्र चलेगा। और कोई आरईसी का?
और इसी का सर कोई और अच्छा कॉलेज हो बेस्ट।
ठीक है, चलो अब इसके बाद अगर हम कुछ और कॉलेजेस बोलें जहां से तुम एवरेज कर सकते हो, मतलब इतने अच्छे नहीं है लेकिन ठीक है तुम कर सकते हो, राइट। सो अगर मुझे बात बताओ, आ, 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 तुमने राजकुमार गोयल तो मना कर दिया, आ, नोएडा,
नोएडा सर चलेगा।
नोएडा इंस्टीट्यूट, राइट, नोएडा चलेगा, नोएडा इंजीनियरिंग कॉलेज तुम्हें चलेगा। आ, आईएमएस गाजियाबाद वगैरह,
हाँ सर चलेगा।
आईएमएस गाजियाबाद ले लेते हैं। इसके बाद बस इसके बाद नीचे जाना नहीं चाहिए, राइट। एक बीबीडी और ले लेते हैं, बीबीडी लें या नहीं लें?
सर बीबीडी रहने दीजिए।
रहने दीजिए, चलिए, है ना। और राजकुमार गोयल भी रहने देते हैं ना, ठीक है। अब इस हिसाब से अपन को चॉइस फिलिंग करना है, राइट। आपने जो कॉलेजेस की लिस्ट मुझे बताई ये चलेगा, तो देखो अब इसके हिसाब से अपन चॉइस फिलिंग करते हैं।
अब रैंक तुमने क्या बताई थी अपनी? Four lakh sixty four thousand. RJ Khabri से पूछ लेते हैं। चलो अब यहाँ पर कैटेगरी बताओ, ओबीसी कैटेगरी तुम्हारी। अच्छा, चार lakh sixty four fifty four, fifty four. चलो अब अपन अगर ऑप्शंस की बात करेंगे यहाँ पर तो होम स्टेट हो, यूपी के हो, है ना। चलो देखो तुमने लगाया मैनपुरी लिखवाया है, मैनपुरी में तुम्हें मैकेनिकल मिल सकती है, तो तुम क्या लिखोगे, मैनपुरी की सीएस से रिलेटेड ब्रांच डाल दोगे। सिर्फ अभी कागज में लिख लो मैनपुरी, है ना। मैनपुरी की अभी जो तुम्हें मिल रही है मैकेनिकल भी मिल रही है, इलेक्ट्रिकल, सिविल, इस तरह की ब्रांचेस है ना, सिविल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, है ना, ये मिल रही है।
Yes sir. Yes.
लेकिन तुम्हें सीएस से रिलेटेड ब्रांचेस, जो भी तुम सीएस अगर आईटीईसी जो भी जानना चाहते हो, जो जो ब्रांचेस है वो डाल दो, ठीक है,
Yes sir.
ठीक है, मैनपुरी लिख लिया। अब तुमने एक और बोला था एबीएस गाजियाबाद, इसकी तुम्हें आईटी पर्टिकुलर मिल रही है, तुम यहां पर शिफ्ट वन में, है ना, तुम यहां पर सीएस डालोगे। अगर तुम आईटी डाल दोगे तो वही तुम्हें अलॉट हो जाएगी, पहले आईटी नहीं डालना है, हमें वहां पर डालना है। आईटी तुम्हें मिल रही है एबीएस इंजीनियरिंग कॉलेज। अजय कुमार गर्ग की ईसी तुम्हें मिल रही है, क्लियर। अब अगर हम बात करें जीएल बजाज की, तुम्हें आईटी यहां पर पर्टिकुलर हो जाएगी, ओबीसी हो ना, बीसी कैटेगरी, बीसी में और कोई कैटेगरी तो नहीं है, हाँ।
Yes sir.
अब इसके बाद तुम आईईआरटी देख सकते हो जो तुमने लिखवाया है, राइट। सो यहां पर मैकेनिकल इंजीनियरिंग, ये तमाम चीजें। अब इसके बाद तुम नोएडा का भी तुम्हें सीएस मिल जाएगा, ये बिल्कुल लास्ट में डालना है तुम्हें, Noida engineering college, getting my point, बिल्कुल लास्ट में डालना है, पहले नहीं डालना है, क्लियर है, है ना। अब यहां पर ये जो मैंने कॉलेजेस बताए, मतलब ये तुम्हें मिल रहे हैं, राइट। अब इससे ऊपर जो कॉलेजेस हैं उनकी तुम चॉइस फिलिंग कर सकते हो, वो मैं तुम्हें बना के पर्टिकुलर भेज देता हूं। देखो उसके ऊपर तुम क्या क्या कर सकते हो। चॉइस फिलिंग में तुम्हारी एक रफली बनाकर तुम्हें दे रहा हूं। अब तुम कैसे करोगे, सबसे पहले आईआईटी डाल दो Lucknow, right, C S I T, E C, electrical, mechanical जो डालना है, राइट, आईआईटी लखनऊ की, क्लियर है।
Yes sir.
है ना। अब इसके बाद केएनआईटी सुल्तानपुर की डाल दो, C S I T E C जो भी तुम्हें पर्टिकुलर डालना है वो डाल दो। तीसरे नंबर पर बीआईटी झांसी की डाल दो, सी एस और ईसी और ये सारी ब्रांचेस। केएनआईटी की फिर इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रिकल डाल दो, आईआईटी लखनऊ की फिर मैकेनिकल केमिकल डाल दो। ये मैं जो मैं वीडियो बना के भेज रहा हूँ, राइट, और तुम्हारी काउंसलिंग जो मैंने की है तो ये देख लेना और उसके हिसाब से भर देना।
Okay sir.
बीआईटी झांसी की फिर ईसी इलेक्ट्रिकल डाल दो, केएनआईटी की सुल्तानपुर की सिविल डाल देना है, बीआईटी की फिर मैकेनिकल केमिकल बची हुई है।
Yes.
अगर तुम्हें गवर्नमेंट ही चाहिए, नहीं चाहिए तो फिर इसमें बीच में तुम जेएसएस अजय कुमार गढ़, अगर जो ब्रांचेस नहीं चाहिए हो तो शुरू में वो ब्रांचेस मत डालना, राइट। वो ये सारी ब्रांचेस कब डालोगे तुम?
हाँ।
लास्ट में, जब तुमने यहां पर मान लो जीएल बजाज या उसकी सीएस डाल दी। मैंने अभी तुम्हें लिखवा दिया क्या क्या मिल रहा है, है ना।
Yes.
तो मैं तुम्हें प्रेडिक्टर भी भेज रहा हूं, प्रेडिक्टर पे अपनी रैंक डालना, कैटेगरी डालना, जिस भी कैटेगरी से तुम हो, और उसके हिसाब से तुम्हें अंदाजा हो जाएगा कि क्या क्या मुझे मिल रहा है, राइट।
Yes sir.
बीआईटी झांसी के बाद आईआईटी इलाहाबाद का इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रिकल, राइट। सो तुम्हें ये इलेक्ट्रिकल तो मिल ही जाएगा। तो अब तुम्हें देखना है दूसरा, अगर हम फिर से आ जाएं तो चलिए फिर हम बता देते हैं। फिर यहां पर तुम्हें डाल देना है आरईसी बांदा, अंबेडकर हैंडीकेप्ड कानपुर। अच्छा ये तुमने नहीं रखा था, है ना, चाहो तो ये रख सकते हो, डॉक्टर अंबेडकर हैंडीकेप्ड कानपुर, अच्छा ऑप्शन है, देख लेना, हटा देना या फिर, है ना। फिर आरईसी बांदा के बाद मैनपुरी, आजमगढ़, आजमगढ़ भी हटा दिया था तुमने, बिजनौर, राइट, ये वाले कॉलेजेस। अब हम बात करेंगे फिर जेएसएस नोएडा की, राइट, C S I T E C डाल दोगे, अजय कुमार गर्ग की C S I T E C डाल दोगे, के I T की C S I T E C डाल दोगे, और उसके बाद आपका आ जाता है गलगोटिया, जीएल बजाज और ए बी ई एस, इनकी सी एस सी एस से रिलेटेड ब्रांचेस डालना है। तुम यहीं पर उलझोगे, यहीं पर तुम्हें मिलेगा, राइट। तो ऊपर तुमने जो भी कर दी choice filling just for safe purpose, but तुम्हारा जोन कहाँ है तुम्हें क्लियर पता है कि मुझे ये मिल रहा है, कहां पर तुम जाके फंसोगे? या तो अजय कुमार गर्ग की लोअर ब्रांच जेएसएस, और अगर अजय कुमार गर्ग में तुम इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल डालते हो तो वो तुम्हें अलॉट होगी, क्लियर है, राइट। या फिर जीएल बजाज, गलगोटिया और एबीएस की सीएस और इससे रिलेटेड ब्रांच, ठीक है। तो मैं दोनों चीजें भेज रहा हूं, जाओ जाके देखो और फिर उसकी चॉइस फिलिंग, ठीक है। चलो और तो कुछ नहीं। सीएलसी, सीएलसी अभी उसके बारे में भी तुम्हें बता देंगे, ठीक है। चलो ठीक। सो, अभी आपने देखा यहाँ पर एक चीज क्लियर हो गई कि किस तरीके से चॉइस फिलिंग करनी है अपनी रैंक और कैटेगरी के हिसाब से। अब अगर देखिए यहां पर ये किस थे, मान लीजिए जनरल कैटेगरी से, तो जो इसको ऑप्शंस आ रहे हैं अब वो नहीं आ रहे होंगे, तो कैटेगरी का भी फर्क पड़ता है। देखिए अब नहीं आ रहे हैं।
आईआरटी में मैकेनिकल मिल रहा है, ये मिल रहा है। सो, इस हिसाब से आप यहाँ पर मैकेनिकल मिल रहा है, मैंने बताया था जेएसएस में मैकेनिकल इलेक्ट्रिकल मिल जाएगा। तो आप कैटेगरी क्या है, होम स्टेट है, अदर स्टेट है, मतलब अगर डोमिसाइल यूपी का नहीं है तो अलग चॉइस फिलिंग हो जाएगी। So I made a predictor for that, नीचे डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा, उसके हिसाब से अपनी चॉइस फिलिंग करिए और देखिए क्या मिला क्या नहीं मिला। मिलते हैं नेक्स्ट राइट आपके किसी सवाल पर किसी और बच्चे की काउंसलिंग के साथ। लेकिन एक चीज जो मिस आपको नहीं करना है वो सब्सक्राइब करना इस चैनल को और शेयर करना वीडियो को, ताकि डायरेक्टली इनडायरेक्टली ऐसे तमाम बच्चे यार, सबसे मैं बात नहीं कर सकता, राइट, मैं दो चार आठ दस पंद्रह बीस पचास सौ लोगों से बात कर सकता हूं, पांच सौ लोगों से, हजार लोगों से, राइट। और यहां पर हम व्हाट्सएप पे भी आते हैं, लाइव आते हैं, उनकी क्वेरी सॉल्व करते हैं, but make sure this thing उन तक पहुंचाने का काम, उन तक पहुंचाने का जिम्मा आपका है। देखा आपने डीटी काउंसलिंग, एमपी की काउंसलिंग में आप यूपी से हो, बनारस से हो, बिहार से हो, कहीं से भी हो, एक्स वाई जेड, सारी दलाली, ब्रोकिंग सब कुछ बंद कर दिया, राइट। सो बहुत सारी चीजें हर बच्चे बच्चे को नॉलेज है एमपी के। Now it's your turn to make, मतलब इस वीडियो को शेयर करके अपने तमाम कलीग्स को, दोस्तों को, ग्रुप में जो हो, जिनके साथ पढ़ रहे थे, जो काउंसलिंग करना चाहते हैं, नॉलेज होना इज मस्ट, राइट। अदरवाइज ये जो कॉलेजेस है और जो धंधा चल रहा है, ये लोग तुम्हें बेवकूफ बनाते रहेंगे, तुम्हें यहाँ पर तुम्हें कहीं ना कहीं फंसाते रहेंगे, अपनी बातों में उलझाते रहेंगे। और ये यही डिसाइड कर रहा होता है, एक कॉलेज ही डिसाइड कर रहा होता है कि तुम्हें तुम्हारा कैरियर कैसा होगा। बहुत सारे कॉलेजेस हैं भाई, पाँच सौ कॉलेजेस तुम्हें मिल जाएंगे। अगर तुम वहां से पढ़ भी लेते हो तो क्या करके जा रहे हो। बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं, जब मैं उनको देखता हूं तो यार लोन ले रहे हैं, मम्मी पापा ने किसी ने ये गिरवी रख दिया, जमीन बेच दी, एक्स वाई जेड, किसी से उधार लेकर अपने बच्चे को पढ़ा रहे हैं, उनको नहीं समझ ये कॉलेजेस कैसा है, प्लेसमेंट भी मिलेगा साला नहीं मिलेगा, किस तरीके से, कोई ब्रोकर उनको उलझा देता है, टीचर्स उनको उलझा देता है। Now it's your turn, your responsibility to make this thing. मैं यहाँ पर सारी चीजें कर रहा हूँ, फ्री ऑफ कॉस्ट नॉलेज दे रहा हूँ, राइट। सो जब बहुत सारे बच्चों ने मुझसे बोला कि सर यूपी की भी काउंसलिंग बताइए, ये भी बताइए, राइट, एक बच्चे की मैं कहानी बनाऊंगा तो आपके भी आंखों में आंसू आ जाएंगे। So that but the reality and that's why I am here. So make sure share करिए इस वीडियो को। कुछ और पूछना है मैं अवेलेबल रहूंगा आप लोगों के लिए इंस्टाग्राम पर भी, R O T H A R Rothar JELIS के नाम से इंस्टाग्राम आईडी, जाओ जाके पूछो अपना सवाल, कौन सा लेना है, जीएल बजाज लूं या गलगोटिया लूं, अलग अलग रैंक अलग अलग कैटेगरी के हिसाब से, और जो आपकी कैटेगरी है बाहर से हो, एमपी से हो या यूपी से हो, कहीं और से हो, सो ये पूरी चेंजेस हो जाता है क्राइटेरिया, एंड उसके हिसाब से आपकी प्रोफाइल के हिसाब से what would be the one of the best options आपको गाइड करूंगा। Thank you very much.